Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों number analogy के क्वेश्चन लेकर के आया हूं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इस तरीके का पैटर्न अभी तक आपने नहीं सीखा होगा, ये क्वेश्चन नहीं सीखे होंगे, तो पूरा वीडियो देख लीजिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, तेरह का रिलेशन छत्तीस से है तो पंद्रह का रिलेशन किस संख्या से होगा? तेरह छत्तीस पंद्रह क्वेश्चन मार्क। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको एक बार खुद से करके देखेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा, जल्दी से बनेगा नहीं, आसानी से नहीं बनेगा, ठीक है। तो टाइम टेकिंग क्वेश्चन है, लेकिन मैं इसको आपको दो सेकंड में कराऊंगा मात्र, ऐसा तरीका बताने वाला हूं आपको। देखिए यहां पे तेरह दिया गया है, यहां पे छत्तीस। आपको कुछ ऐसा करना है कि तेरह भी बन जाए, छत्तीस भी बन जाए, दोनों का रिलेशन मिल जाए। तो देखिए मैं दो ऐसी संख्या लेता हूं, मैं कोई दो ऐसी संख्या लेता हूं, अगर दोनों को जोड़ूंगा तो तेरह बन जाएगा, तो नौ और चार तेरह बन गया कि नहीं बन गया? नौ और चार तेरह बन गया। और दोनों का मल्टीप्लाई करूंगा, दोनों का मल्टीप्लाई करूंगा तो छत्तीस बन जाएगा, नौ चौके छत्तीस। बात समझ में आ गई? हमारे पास तेरह था, तो सबसे पहले हमारा टारगेट ये है कि ये तेरह कैसे है, क्यों है यहां? तो मैंने दो संख्या ऐसी ली जिससे तेरह बन गया और उन्हीं दो संख्याओं का मल्टीप्लाई किया जिससे कि दूसरी संख्या फाइंड हो गई। तो तेरह से रिलेशन था, सबसे पहले हमने तेरह ही बनाया। अब यहां पे पंद्रह है, सबसे पहले हमको क्या करना है, पंद्रह ही बनाना है। देखिए बहुत सारे तरीके हैं पंद्रह बनाने के, दस और पांच जोड़ लो, बारह में तीन जोड़ लो, ठीक है, नौ में छह जोड़ लो, लेकिन उनका मल्टीप्लाई करके दूसरी वाली संख्या मिलनी चाहिए। अगर मैं यहां तेरह बनाता तो दस और तीन तेरह बना सकता था, लेकिन दस का मल्टीप्लाई तीन से करने से छत्तीस तो बनता नहीं। ऐसा ही यहां पे बनाना है, ठीक है। देखिए अगर मैं आठ और सात जोड़ता हूं तो आठ सात पंद्रह होता है, ठीक है। और मैं इन दोनों का अगर मल्टीप्लाई करता हूं तो आठ सत्ते छप्पन होता है। छप्पन मुझे दे रखा है बी ऑप्शन में। अगर मैं कोई और संख्या लेके पंद्रह बनाता तो उन दोनों का मल्टीप्लाई करने से हमें संख्या मिलनी चाहिए थी यहां वाली, जो कि मुझको छप्पन मिल गई है भाई। बात क्लियर हो गई। चलिए आप देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, तीन का रिलेशन तीस से है तो चार का रिलेशन किस संख्या से होगा? भाई तीन का मल्टीप्लाई दस से कर दो तीस, चार का मल्टीप्लाई दस से कर दो चालीस, लेकिन चालीस ऑप्शन में नहीं है, ठीक है। तो ऐसा तरीका तो नहीं है, फिर भी कोई दूसरा तरीका हो सकता है। जैसे कि ये मेरे पास तीन है तो मैं क्या करूं, तीन का क्यूब कर दूं और प्लस कर देता हूं उसमें तीन को ही, ठीक है, तीन का क्यूब तीन को ही प्लस। तो देखिए तीन का क्यूब होता है सत्ताईस और प्लस कर दिया तीन को ही, तो मुझे तीस मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा? बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे चार दिया गया है तो चार का क्यूब कर दो, यहाँ तीन का क्यूब करके तीन को जोड़ा, यहाँ चार का क्यूब करके चार को जोड़ दो, ठीक है। तो चार का क्यूब होता है चौसठ, जोड़ देंगे हम उसमें चार, तो देखिए चौसठ और चार कितना हो जाएगा, अड़सठ हो जाएगा, ठीक है। अड़सठ हमारा बी ऑप्शन में है, ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अच्छा सवाल लगा। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, दो का रिलेशन जीरो से है तो आठ, यहां तीन का रिलेशन किससे बनेगा?
दो जीरो। number analogy में जब बीच में कहीं जीरो आ जाता है, जैसे यहां जीरो आ जाए या फिर यहां बीच में जीरो आ जाए, तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है कि पता नहीं क्या लॉजिक लगाना होगा। जैसे कि अब यहां पर ही देख लीजिए, पता नहीं क्या लॉजिक लगेगा, बहुत सारे स्टूडेंट परेशान होंगे इस क्वेश्चन को देखकर। देखिए यहां पे मेरे पास क्या है, दो। अगर मैं दो का कर देता हूं क्यू, भाई मैं दो का कर देता क्यू कितना होता है, आठ होता है, और आठ को ही मैं इसमें से करता हूं माइनस, तो जीरो मिलेगा। देखिए अगर मैं दो का स्क्वायर करूंगा तो चार, तो मैं चार को माइनस करके चार में से चार को माइनस करके जीरो बना सकता हूं। मैंने यहां दो का क्यू किया है आठ, आठ में से आठ को माइनस करके जीरो बना सकता हूं, ठीक है। तो देखिए अब यहां पे मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरे पास तीन है ना, तो मैं तीन लूंगा, यहां भी पावर तीन किया तो यहां भी पावर तीन करूंगा, ठीक है। तीन का पावर तीन कितना हो गया, सत्ताईस। अब मैंने यहां पे आठ माइनस किया था तो मैं यहां भी आठ माइनस करूंगा, करूंगा कि नहीं भाई, यहां आठ माइनस किया है तो मैं यहां भी आठ माइनस करूंगा, तो सत्ताईस में से आठ को माइनस कर दूंगा तो कितना मिलेगा भाई, उन्नीस मिलेगा, और सी ऑप्शन मेरा सही जवाब हो जाएगा उन्नीस। बात समझ में आ गई। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, प्रश्न है पच्चीस बीस छप्पन क्वेश्चन मार्क। अच्छे सवाल। अब यहां पे देखिएगा कि 25 से 20, अगर मैं 25 में से 5 माइनस कर दूंगा 20 हो जाएगा, 56 में से भी 5 माइनस करूंगा इक्यावन हो जाएगा, लेकिन नहीं, इक्यावन तो है नहीं ऑप्शन में। अगर मैं इन दोनों संख्याओं का आपस में मल्टीप्लाई कर देता हूं, यानी कि 2 और 5 का आपस में क्या कर दिया जाता हूं मैं मल्टीप्लाई, तो दो पच्चे दस हो जाएगा, दस हो गया कि नहीं, लेकिन हमको चाहिए 20, तो यहां पे मैं क्या करूंगा, 2 से मल्टीप्लाई और कर दूंगा तो मुझे 20 मिल जाएगा। पहले तो आपस में इन दोनों संख्याओं का हमें क्या करना है मल्टीप्लाई, यानी कि 5 और 6 का आपस में हमें क्या करना है मल्टीप्लाई, तो पांच छक्के तीस हो जाएगा। अब यहां पे जो मल्टीप्लाई आया था 2 से गुना किया था, तो यहां जो मल्टीप्लाई आया उसका भी 2 से गुना कर देंगे भाई, तो 30 का गुना 2 से कर देंगे तो 60 हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन प्रश्न का सही जवाब हो गया। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है निन्यानवे का रिलेशन 9 से है तो ट्रिपल नाइन का रिलेशन किस संख्या से होगा। बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान से सीख लेना, नोट भी कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। निन्यानवे से 9, ठीक है, निन्यानवे से क्या बनाना है 9। मेरे पास क्या है निन्यानवे, यानी कि दो नौ है, तो मैं क्या करूं, दोनों नौ को अगर जोड़ देता हूं तो मेरे पास 18 बन जाएगा, ठीक है, 18 बन गया। अगर मैं दोनों नौ को जोड़ देता हूं तो 18 बन जाएगा, और इस 18 को 2 से डिवाइड कर दूंगा तो कितनी बार में डिवाइड जाएगा, 9 बार में जाएगा, तो मुझे ये 9 मिल जाएगा। यानी कि निन्यानवे से 9 कैसे मिला, अच्छे से समझ में आ गया कि नहीं, ठीक है। चलिए अब मेरे पास यहां तीन नौ है, यहां दो नौ थे, मैंने दोनों को जोड़ दिया, यहां तीन है तो मैं तीनों को जोड़ देता हूं ना, तीनों को जोड़ देता हूं, कितना हो जाएगा, नौ और नौ अठारह, नौ सत्ताईस हो जाएगा भाई, सत्ताईस हो जाएगा, सत्ताईस लिख लेंगे। अब देखिएगा यहां मेरे पास दो नौ थे तो मैंने दो से डिवाइड किया, यहां मेरे पास तीन नौ है तो मैं तीन से डिवाइड करूंगा, ठीक है, तीन से डिवाइड करूंगा तो कितना हो जाएगा, तीन नीम सत्ताईस हो जाएगा, यानी कि नौ बार में कटेगा। तो आपके प्रश्न का आंसर यहां पे क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। नौ दोस्तों आपके ये पहले ऑप्शन में नौ होगा, यहां पे उन्नीस वन और ऐड हो गया है गलती से, नौ होगा, यानी कि पहला ऑप्शन सही जवाब है। क्लियर है सवाल? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, इस प्रश्न में दोनों संख्या फाइंड करनी है भाई, पहले की दो दे रखी है, बाद की दो नहीं पता, तो पहले की दो में रिलेशन बना लीजिए, वही रिलेशन से हमें ऑप्शन से पता लग जाएगा किस में बनना है। चार और नौ उनचास से पिचासी बनना भाई, ठीक है। अगर मैं इस चार और इस नौ, ये चार है और ये नौ है, अगर मैं दोनों को जोड़ लेता हूं, चार और नौ होगा भाई तेरह, और ये आठ और पांच है, अगर मैं इन दोनों को भी जोड़ लेता हूं तो आठ पांच ये भी तेरह, यानी कि इसका योग भी तेरह, इसका भी तेरह। तो यहां पे जो संख्या आएंगी और यहां पे जो आएंगी दोनों का योग सेम होना चाहिए। अब पहला ऑप्शन अगर मैं देखूं, सात पांच बारह, आठ पांच तेरह, दोनों का बराबर बराबर योग आना था। छह और दो आठ, आठ सात पंद्रह, ये भी गलत। नौ और पांच चौदह, छह और सात तेरह, ये भी गलत। आठ सात पंद्रह, छह नौ पंद्रह, ये सही हो जाएगा भाई। पहली जगह क्या आ जाएगा सतासी और बाद की जगह सिक्सटी नाइन, दोनों को जोड़ो, आठ और सात पंद्रह, छह और नौ पंद्रह, जैसे इन दोनों का योग सेम आया था तेरह तेरह, तो इनका भी पंद्रह पंद्रह सेम सेम आएगा। तो आंसर समझ में आ गया। चलिए आप देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, तीन का रिलेशन बारह से है तो चार का रिलेशन किस संख्या से होगा भाई? तीन का बारह से है तो चार का किससे होगा? तीन से बारह बनाना आसान है, तीन के मल्टीप्लाई में भी आता है बारह, तीन चौके बारह। चार के मल्टीप्लाई में भाई तीन का मल्टीप्लाई चार से किया, चार का भी चार से करूं सोलह, नहीं बनेगा। तीन का चार से किया यानी कि तीन की अगली संख्या से, तो चार की भी अगली संख्या से करो, चार पच्चे बीस, तो बीस भी नहीं है ऑप्शन में, तो कुछ अलग मैटर है, उसे देखिए। तीन से बारह, अगर मैं तीन का स्क्वायर करूं और उसमें तीन को ही जोड़ दूं तो तीन का स्क्वायर नौ और तीन को ही जोड़ देंगे उसमें तो बारह हो जाएगा। ऐसे अब ये चार है तो चार का स्क्वायर करो और चार को ही जोड़ दो, चार का स्क्वायर सोलह और चार को ही जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा भैया, बीस आ जाएगा। भाई बीस आ जाएगा कि नहीं? तो ऑप्शन में यहां पे बीस भी नहीं दे रखा है, तो क्या आपका आंसर होगा? जब ऑप्शन में हमें बीस भी नहीं है, ये भी तरीका हमें फाइंड नहीं कर रहा, तो क्या आंसर होगा? देखिए मैं बता दूं क्या आंसर होगा। क्या देखिए हमने क्या किया था, तीन का स्क्वायर और तीन को जोड़ा था, तीन का स्क्वायर नौ प्लस तीन कर दिया तो बारह, यहां चार का स्क्वायर। अब देखिए हमने यहां पे तीन जोड़ा है ना, तो यहां पे भी हम तीन ही जोड़ेंगे, ठीक है। चार का स्क्वायर सोलह प्लस कर दो तीन, आंसर उन्नीस, पहला ऑप्शन सही जवाब। तो देखिए बहुत सारे बच्चे यहीं पर अटके होंगे कि पता नहीं क्या लॉजिक था, तो ये नीचे वाला सही है आपका, ये नीचे वाला, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है पिचहत्तर का रिलेशन तिरानवे से है तो चौरासी का रिलेशन किससे बनेगा भाई? अच्छा सवाल, बेहतरीन जिसे कहते हैं। पिचहत्तर तिरानवे चौरासी क्वेश्चन मार्क, ये सेवेंटी फाइव पिचहत्तर है। अगर मैं सेवेंटी फाइव को आपस में जोड़ लूं, सात और पांच को आपस में अगर मैं जोड़ लेता हूं तो मुझे बारह मिलेगा। ऐसे ही ये नौ और तीन को भी मैं आपस में जोड़ लेता हूं तो बारह मिलेगा, ठीक है। ऐसे ही मैं आठ और चार को अगर जोड़ लेता हूं तो बारह मिल रहा है, तो इसका भी मुझे बारह ही मिलेगा। और पांच और सात का योग बारह होता है तो यहां पे सत्तावन आ जाएगा, पांच और सात आ जाएगा, पांच सात बारह। बाकी और किसी का देखो छह और पांच नहीं, बारह नहीं, ये भी बारह नहीं, ये भी बारह नहीं, पहला ही ऑप्शन है सही जवाब। आ गया समझ में? अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है दो तीन तेईस क्वेश्चन मार्क। बहुत अच्छा सवाल है। ये तो छोटी छोटी संख्या है पहले, बाद में संख्या अचानक से बढ़ गई तेईस और फिर और आगे बढ़ जाएगी, ऐसा ही होगा क्या? अब यहां पे जो सीरीज लग रही है ना उसे ध्यान से समझ लो, प्राइम नंबर सीरीज लग रही है भाई, प्राइम नंबर। अब प्राइम नंबर क्या होता है? अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या होती है, ठीक है, अभाज्य संख्या यानी कि दो सबसे छोटा प्राइम नंबर है, दो के बाद में जो प्राइम नंबर आता है वो है तीन, दो का अगला वाला प्राइम नंबर। तेईस भी एक प्राइम नंबर है तो तेईस के अगला वाला प्राइम नंबर क्या होगा भाई? तेईस के अगला वाला, तेईस के अगला वाला चौबीस भी नहीं होता, पच्चीस भी नहीं, छब्बीस भी नहीं, सत्ताईस भी नहीं, अट्ठाईस भी नहीं, उनतीस, उनतीस होता भाई। ट्वेंटी थ्री के बाद में अगला जो प्राइम नंबर होगा उनतीस होगा, उनतीस ये रहा बी ऑप्शन में। इकतीस भी प्राइम नंबर होता है लेकिन उनतीस सही हो जाएगा, जैसे दो के बाद में तीन अगला प्राइम नंबर, उसी तरीके से तेईस के बाद में उनतीस अगला प्राइम नंबर, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है चार का रिलेशन छियासठ से है तो आठ का रिलेशन किस संख्या से है? अगर हम चार का क्यूब कर दें कितना मिलेगा भाई? चार का क्यूब हमें चौसठ मिलेगा और उसमें दो जोड़ दें तो छियासठ मिल जाएगा। ऐसे ही हम अगर आठ का क्यूब करें तो पांच सौ बारह मिलेगा। क्यूब में दो जोड़ा, यहां भी दो जोड़ दो, पांच सौ बारह में दो जोड़ दो, पांच सौ चौदह मिलेगा। पहला ऑप्शन आपको सही मिलेगा। तो आपको दोस्तों शेयर और लाइक बहुत करना है, बहुत शेयर और लाइक, बस शेयर और लाइक, शेयर और लाइक करते चले जाइए। वीडियो बहुत अच्छा है दोस्तों, अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।